हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हैं, एंड्रियो कार्नेगी अपने समय के दुनिया के सबसे अमीर इंसान थे, उनके साथ 20 से भी जादा मिलिनेर काम करते थे, वे चाहते थे कि जिस नौलेज और विजडम ने उन्हें इतनी सक्सेस दिलाई है, वे दुनिया के आम लोगों को भी सिखाई जाए, उनका इस अपना तब पूरा हुआ, जब उनका और नेपोलियन का इंटर्वियो हुआ, नेपोलियन हिल एक जर्नलिस्ट और ओधर थे, इंटर्वियो तकरीबन 3 गंटे तक चला, इंटर्वियो के खत्म होने के बाद, कार्नेगी ने नेपोलियन के सामन एक ओफर रखा, ओफर ये था कि तुम एक ऐसी बुक रेडी करो, जिसके अंदर दुनिया के सबसे अमीर और सक्सेस्फुल लोगों की नौलेज और विजडम हो, मैं तुम्हें उन लोगों से इंटर्वियो करवा दूंगा, मगर मैं तुम्हें इसके लिए सिर्फ ट्रेव लोगों के लाइफ को स्टडी किया, और उनके नौलेज और एक्स्पिरियन्स का यूज करके एक बुक रेडी करी, जिसका नाम था Think and Grow Rich, एक फैक बताऊं तो, इस बुक ने जितने लोगों की लाइफ चेंज करी है, उतनी किसी भी बुक में नहीं करी, क्योंकि ये बुक अ आपको कोई गोल पूरा करना हो, तो सिर्फ आप विश मत करो, उसे पाने के लिए अपने अंदर एक Burning Desire लाओ, अगर आपको एक फरारी चाहिए, तो कभी ये मत सोचो कि कास ये फरारी मेरे पास होती, आप सोचो कि एक ना एक दिन ये फरारी में जरूर लूँगा, चाहे जो हो, किसी भी गोल को पूरा करने के लिए आप में Burning Desire होना बहुत जरूरी है, ये आपको लंबे टाइम तक काम करने के लिए मोटिवेट करेगा, Step 1, Fix the amount of money you want, अपने दिमाग में उतने पैसे की amount की सोचो, जो आप कमाना चाहते हो, कितना पैसा कमाना है, कभी ये मत सोचो कि आप वोको बहुत सारा पैसा कमाना है, आपको अपने दिमाग में जितना भी पैसा कमाना है, उसका एक fixed amount रखना चाहिए, Step 2, Determine exactly what you intend to give in return for the money you desire, अब आप सोचो कि आपको जो success चाहिए, आप उसके लिए return में क्या दोगे, क्योंकि free में आपको कुछ नहीं मिलता, आप सोचो कि आपना कितना time, कितनी energy, कितनी need sacrifice करना है, आप कितने घंटे काम कर सकते हो, Step 3, Establish a definite date when you intend to possess the money you desire, आप एक definite date set करो, एक deadline set करो, कि कब तक आप अपनी मन्चाही success हासिल कर लोगे, आप जो income चाहते हो, उसके लिए आप एक date set कर लो, कि आप उस दिन तक ये income अचीव कर लोगे, Step 4, Create a definite plan, अब आप एक plan बनाओ, कि किस तरह आप अपने goal को अचीव करोगे, और plan बनाते ही तुरंट action लो, क्यूंकि आप अगर एक दिन भी action लेना late करोगे, तो अपनी success से एक दिन late हो जाओगे, Step 5, Write down everything, एक book लो, और उसमें चारो questions के answer लिखो, तुरंट लिखो, क्यूंकि ऐसा करने से आप तुरंट motivated feel करोगे, और आपको action लेने में जादा असानी होगी, Step 6, Write it Delhi, अभी तक आपने जो कुछ भी लिखा, उससे दिन में दो बार देखो, और जोड से परो, ताकि वो सारी बातें आपके सब constant mind में बैठ जाएं, और आप हमेशा energetic motivated feel करो, तो दोस्तों मैंने आपको ये सारी बातें आज की बुक Think and Grow Rich से बताई है, मैंने आपको इस बुक की सिवे भी तक एक ही point बताया है, बाकी सारे points मैं आपके साथ अगले part में share करूँगा, कैसा लगा?